और यहां पर देखें तो हमारे पस यह B दो बार गिवन है, A दो बार गिवन है, अभी डबल डबल गिवन है, इसका क्या मीनिंग है? This means कि यहां पर B है, यहां पर B है मतलब कि इन दोनोंकी वैल्यू सेम हो की, जैसे कि अगर यहां बार है तो यह भी 1 आएगा अगर ही 2 है तो यह भी 2 आएगा and so on. Similarly, यहां पे भी A है, यहां पे भी A है, this means, अगर यहां पे 1 है, तो यह भी 1 होगा, यहां 2 है, तो यहां पे भी 2 होगा. So, सबसे पहले अब हमें ऐसा नमबर देख रहे है, 3 into किसे मुटिप्लाइ करें कि वो ही नमबर आए? So, this is very simple, अगर मैं B की वेली पुट करना, स्टार्ट करूँ 0, so 3 0s आ, 0, first point पे यह है, यहां पे यह 0 होगा, यह 3 होगा, so यह गलत हो रहा है, हमें दोनों नमबर सेम चाहिए, so 3 0s आ, 0, so let's write it down, A, यहां पे यह 0 होगया, this is 3, यह 0 आगया, यहां पे A और C बचा, अब सेम चीज हमें अगले स्टेप पे भी करनी है, 3 into what is, same, मतब 3 में क्या multiply करें कि वही नमबर, जैसे अगर आप 3 into 2 करें, तो नीचे भी 2 आना चाहिए, so अब हम सोचेंगे, वही सेम चीज कर सकते है, 3 0 सा 0, लेके, अगर हम यहां भी 3 0 सा 0 कर देंगे, so यह जो C इसकी बचा है, इसकी value तो finally नहीं कर पाएंगे, so this means A cannot be 0, okay, so अब हम आगे जलते हैं, 3 1s आ, 3, अगर हम 3 1s आ करें, तो 3 आएगा, यह बान होगा, यह 3 आएगा, this is not correct, 3 2s आ, 6, this is 2, यह 6 है, नहीं हो सकता, 3 3s आ, 9, 3 4s आ, 12, so यह 2 आजाएगा, यह बान आजाएगा, ल से, so यह 4 और 2 हो गया, मतलब यह भी possible नहीं है, now 3 into 5 करें, so 3 5s आ, 50, जब हम 3 into, अभी यह सारा हमने पुट करके देख लिया, इनमें से, कुछ भी नहीं हो रहा, लेकिन अगर हम 5 पुट करें, so 3 5s आ, A क्या आया, 5, 3 5s आ, 50, so यहा आगया, 50, यहाँ पे भी 5 है, यहाँ So this means, A की जगा हम 5 पुट कर चकते हैं, तो हुमार पस नीचे आएगा, 1, 5, now let's write the values, so A की वेल्यू क्या है, 5, B की वेल्यू है, 0, and C की वेल्यू है, 1, so these are the values of A, B and C, this was question of